So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करो उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां आपको निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। वीडियो की शुरुआत करेंगे HAL के साथ। HAL की अगर हम बात करें तो स्टॉक में आज हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। आफ्टर यहाँ पर न्यू हाई लगाने के बाद स्टॉक में यहाँ पे आज गिरावट नजर आई। यहाँ पे अगर देखें क्लियरली प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिलती क्योंकि कोई भी नेगेटिव चीज़ यहाँ पर स्टॉक से रिलेटेड हमें नहीं देखने को मिलती। साथ ही अगर देखें यहाँ पर डिविडेंड को लेकर एक बड़ी चीज़ सामने आ रही है तो उसे भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। HAL की क्लोजिंग की अगर हम बात करें तो पाँच हज़ार तीन सौ चौदह रुपये के लेवल पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी। दो सौ उन्नीस रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड तक स्टॉक में गिरावट नजर आती है three point ninety seven percent के बिहाफ पर। और फाइव डेज़ में अगर आप देखो चार सौ सत्रह रुपये शेयर बढ़ा है, एक महीने में पाँच सौ इकतीस रुपये और छः महीने में ढाई हज़ार रुपये से भी ज़्यादा स्टॉक मोमेंटम बता चुका है। यहाँ पर अगर आप देखोगे स्टॉक में बढ़त के पीछे का रीज़न हम सबको पता है कि कंपनी को यहाँ पर अगर देखें लगभग पैंतालीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा एक डिफेंस मिनिस्ट्री की ओर से टेंडर मिला था एक सौ छप्पन लाइट कॉम्बैक्ट हेलीकॉप्टर्स के लिए, ठीक है। तो इस प्रोजेक्ट के बाद अगर आप देखोगे, इस टेंडर के बाद अगर आप देखोगे स्टॉक में नया हाई लगा। कल ही के दिन अपने इसने पाँच हज़ार पाँच सौ बयासी रुपये अस्सी पैसे का अपना एक नया हाई क्रिएट किया है। बट उसके बाद स्टॉक में आज की अगर बात करें तो मॉर्निंग से ही स्टॉक काफ़ी हद तक डाउन गया। आज अगर इसके लो की बात करें तो पाँच हज़ार दो सौ इकसठ रुपये तक का लो स्टॉक ने आज लगाया है। बट पॉजिटिव चीज़ें हमें देखने को आने वाले टाइम में मिलने वाली है। यहाँ पर डिविडेंड से रिलेटेड एक चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। HAL डिविडेंड अनाउंसमेंट यहाँ पर अगर देखें बिल्कुल PSU compounder to declare final pay out after ninety percent surge in twenty twenty four. तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए HAL नब्बे परसेंट बढ़ा है 2024 की बात करें, और बिल्कुल यहाँ पर इस बढ़त के बाद अगर देखा जाए तो एक फाइनल पे आउट देने वाला है, यानी फाइनल डिविडेंड का अनाउंसमेंट होने वाला है। The board of Hindustan Aeronautics Limited will meet on June 26 to consider a final dividend pay out for financial year 2024। तो यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 2024 के लिए फाइनल डिविडेंड पे आउट यहाँ पर होने वाला है, इसलिए यहाँ पर HAL की ओर से 26 जून को एक बड़ी मीटिंग रखी गई है।
बिल्कुल 26 जून को अगर आप देखोगे तो बिल्कुल मीटिंग होने वाली है डिविडेंड से related. After ten H two five के स्प्लिट के बाद यहाँ पर अगर देखिए तो कंपनी की ओर से बिल्कुल डिविडेंड को लेकर एक बड़ी मीटिंग रखी जा रही है, जो काफ़ी बड़ी चीज़ है। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए, यहाँ पर रिकॉर्ड डेट फिक्स होगी, काफ़ी कुछ चीज़ें 26 तारीख को फिक्स होने वाली है। स्टॉक ऑलरेडी बाईस रुपये का जो इंटरिम डिविडेंड है वो दे चुका है, अब बारी है फाइनल डिविडेंड की। Hindustan Aeronautics also split one equity share ten into ten into two equity shares of five, तो बिल्कुल यहाँ पर स्प्लिट का भी बेनिफिट हमें पहले मिल चुका है। और वही अगर देखिए एक सौ छप्पन लाइट कॉम्बैक्ट हेलीकॉप्टर की न्यूज़ आई। फिर वही अगर देखा जाए डिफेंस स्टॉक जो है फोकस में रहे। यहाँ पर डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह की ओर से एक बड़ी अनाउंसमेंट की कि वो टारगेट कर रहे हैं पचास हज़ार करोड़ का एक्सपोर्ट आने वाले पाँच सालों में। पचास हज़ार का एक्सपोर्ट होने वाला है आने वाले पाँच सालों में, तो इसको लेकर आप पॉजिटिव रहो। साथ ही अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर देखिए बजट से भी, बजट से पहले भी कई बड़े फैसले स्टॉक में लिए जा सकते हैं। इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। यानी अगर देखिए इंडियन गवर्नमेंट जो है बजट को लेकर भी काफ़ी तैयार है और बिल्कुल आज प्रॉफिट बुकिंग रही है। डिफेंस स्टॉक जो है आज गिरे हैं, इसमें भारत डायनामिक हो गया, एच एल हो गया, ये स्टॉक्स में एक बड़ी गिरावट आई। बी एल की अगर बात करें, बी एल में एक बड़ी गिरावट है, बट यहाँ पर अगर देखिए the Modi government has focused on defence sector. बिल्कुल मोदी गवर्नमेंट जो है फोकस कर रही है डिफेंस सेक्टर के ऊपर by increasing funding, expanding defence budget and rising defence export. यहाँ पर अगर देखिए जो फंडिंग है उसे इंक्रीज़ करेंगे, एक्सपेंडिंग करेंगे डिफेंस बजट में, और वही अगर देखिए राइज करने वाले एक्सपोर्ट को investors by buoyed by the prospect of policy continuity and ongoing economic reform. तो यहाँ पर अगर देखिए आने वाले बजट से पहले भी कई बड़े फैसले हो गए। बजट में यहाँ पर अगर देखिए डिफेंस के लिए काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट हो सकती है, तो इन सब चीज़ों को लेकर भी आप पॉजिटिव रह सकते हो आने वाले टाइम में। आज अगर बात करें बीईएल की, तो बीईएल में भी आज एक फॉल देखने को मिला। तीन सौ नौ रुपये अस्सी पैसे के लेवल पे अगर देखिए इसने क्लोजिंग दी आठ रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड अगर आप देखते हो तो स्टॉक में आज गिरावट रही। पिछले कई दिनों से स्टॉक कंटिन्यूसली बढ़ रहा था, बट आज गिरावट रही। बीडीएल की अगर आप बात कर ले, बीडीएल में भी आप क्लियरली देख सकते हो स्टॉक पंद्रह सौ उनसठ रुपये के अराउंड क्लोजिंग दी है इसने, fifty nine point ninety rupees के अराउंड, ऑलमोस्ट साठ रुपये के अराउंड तक की गिरावट बीडीएल में नजर आती है। भारत डायनामिक लिमिटेड की बात कर रहा हूँ मैं। यहाँ पर अगर देखें Mazagon dock ship builders limited की बात करें तो इसमें भी आज बड़ी गिरावट रही है। दो सौ आठ रुपये पच्चीस पैसे के अराउंड अगर देखें स्टॉक आज गिरता हुआ नजर आ रहा है। तीन हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये के लेवल पर स्टॉक ने क्लोजिंग दिया। लेवल्स क्या कहते हैं एच एल में, लेवल्स क्या कहते हैं बात करें अगर बी एल की तो बी एल के लेवल्स क्या कहते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो हम आ जाते हैं पहले एच एल के ऊपर। एच एल में अगर आप देखोगे तो स्टॉक में कल हमने एक बिल्कुल फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बनाया था। इस फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न में हमें लग रहा था कि आफ्टर ब्रेकआउट स्टॉक में एक बड़ा जंप आएगा। एग्जैक्टली बड़ा जंप आया स्टॉक में। अगर देखिए बिल्कुल एक बड़ा हाई भी लगा आज, बट उसके बाद जो है स्टॉक में कंटिन्यूसली एक फॉल देखने को मिले। कंटिन्यूस स्टॉक जो है गिरता हुआ नजर आया। बट डाउन साइड की ओर से जो लेवल की हम बात कर रहे थे कि एक गैप अप हुआ था स्टॉक में, ये जो गैप है एक गैप फील होना भी बाकी, ऑलमोस्ट गैप फील करने की कोशिश की, बट गैप अभी भी पेंडिंग है। स्टॉक में जो ट्रेड लाइन हमने बनाई हुई थी पहले, उन ट्रेड लाइन के अलावा अगर आप देखोगे यहाँ पर सस्टेन किया, फिर स्टॉक डाउन साइड की ओर आते हुए इसी लेवल पे क्लोजिंग दी। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो स्टॉक सीधा डाउन साइड की ओर आ सकता है और यहाँ से अगर देखोगे तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए बन सकती है आने वाले टाइम में। अभी के लिए तो स्टॉक में एक बड़े फॉल आ रहे हैं। अभी के लिए तो अगर आप देखोगे एक बड़ी गिरावट है और यहाँ पर अगर देखें इस ट्रेड लाइन को काफ़ी हद तक रिस्पेक्ट देता हुआ ये नीचे की ओर आया है। इसी पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पर अगर आप देखोगे मल्टीपल टाइम स्टॉक ने आज आ, इसी ट्रेड लाइन से रिजेक्शन लेता हुए गिरा। यहाँ से आप देखो गिरावट रही, फिर रिजेक्शन, फिर गिरावट, फिर रेजिस्टेंस, फिर रेजिस्टेंस, अगेन रेजिस्टेंस लेके स्टॉक जो है क्लियरली डाउन साइड की ओर आ सकता है। तो इस सब पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो एच एल में अगर देखिए जो गैप अप्स हुए थे उन गैप को भी ये फील करने की कोशिश कर सकता है। आफ्टर एक बड़े मोमेंटम के बाद स्टॉक में सस्टेन करना स्टॉक को काफ़ी ज़रूरी हो जाता है, तो आपको वेट करना है एक प्रॉपर सस्टेन का। अब बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टॉक की। जो नेक्स्ट स्टॉक हमारा है उसका नाम है B E L. B L की हम बात करेंगे, भारत इलेक्ट इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की हम बात करने वाले हैं। स्टॉक की अगर बात करें तो बिल्कुल आज हमें एक गिरावट देखने को मिल जाती है। आ, स्टॉक में अगर आप देखोगे तो बिल्कुल कल भी यहाँ पर एक साइडवेज ही था और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए आफ्टर साइडवेज मोमेंटम को मोमेंटम के बाद इसने यहाँ पर ब्रेकडाउन दिया। आफ्टर ब्रेकडाउन स्टॉक में एक बड़े फॉल देखने को मिला और इस गिरावट के साथ ही अगर आप देखोगे यहाँ से आप क्लियरली देख सकते हो बिल्कुल स्टॉक इसी पर्टिकुलर लेवल पे सस्टेन करता हुआ भी हमें नजर आता है। गिरावट के बाद आप क्लियरली देखोगे इस पर्टिकुलर रेंज के अराउंड स्टॉक जो है सस्टेन करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। इस पर्टिकुलर रेंज से स्टॉक में अगर आप देखोगे तो गिरावट नजर आती है। यहाँ से स्टॉक ऊपर की ओर गया, फिर यहाँ से ब्रेकडाउन आया, फिर शेयर में यहाँ से गिरावट रही, फिर अगेन यहाँ से रेजिस्टेंस लिया, फिर गिरा। तो ये अगर देखिए मल्टीपल टाइम इस पर्टिकुलर रेंज से स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिलती है। डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे तो स्टॉक में कहीं ना कहीं ये जो लेवल है इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर रहा है। बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट शेयर में यहाँ पर देखने को हमें मिल जाते हैं। और इसी पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर आप देखोगे मल्टीपल टाइम जैसे स्टॉक में यहाँ से सपोर्ट है, अगेन आज इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया, तो कल उम्मीद है कि यही से अगर देखें सपोर्ट लेता है और प्लस इस लेवल को ब्रेक करता है तो आने वाले टाइम में एक अच्छी ग्रोथ आ सकती है। बट अगर ब्रेकडाउन आया तो स्टॉक में यहाँ से गिरावट भी रहेगी, तो वेट करेंगे कल स्टॉक में क्या होता है। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में, तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन।